वेलकम बैक गाईस आज हम लोग डिसकस करेंगे बच्चेदानी की सफाई के बारे में और इस टोपिक के रिगाडिंग आप लोगों के जितने भी डाउट्स होते हैं सवाल होते हैं सबी सवालों के जवाब मैंने इस वीडियो में देने की कोशिश करी है डाउट्स को क्लियर बाद मिलता है bleeding कितनी होती है next period कब आता है दुबारा से relation कब रख सकती है pregnancy कब होती है diet plan कैसा रखना चाहिए बचेदानी की सफाई होने के बाद क्या क्या इसके side effects होती है और भी काफी सारे सवाल हैं जो कि हम लोग इस वीडियो में discuss करेंगे और आप लोगों के जितने doubts थे वो सभी इस वीडियो में ही clear हो जाएंगे अगर आप इस वीडियो को बिना skip के देखेंगे तो चलिए start करते हैं वीडियो को बिना किसी delay के तो गई सबसे पहले हम लोग discuss करते हैं कि बचेदानी की सफाई का मतलब क्या होता है तो medically बचेदानी की सफाई को DNC बोलते हैं DNC की full form होती है dilation and curatase अगर मैं आपको इसका हिंदी में मतलब बताऊं तो dilation का मतलब होता है बचेदानी के मुँ को खोलना और curatase का मतलब होता है बचेदानी की जो अंदर वाली परत है जिसे endometrium परत बोलते हैं उसको छीलना या फिर खुरचना तो DNC मतलब बचेदानी की सफाई करते समय हम लोग क्या करते हैं ओजारों से हम लोग बचेदानी के मुँ को खोलते हैं और ओजारों की सहायता से हम लोग बचेदानी की जो अंदर वाली परत है जिसे endometrium परत कहते हैं उसको हम लोग छीलते हैं खुरचते हैं और ओजारों की सहायता से इस परत को हम लोग बाहर निकाल लेते हैं और बचेदानी को हम लोग खाली कर देते हैं इसी को बचेदानी की सफाई करना बोलते हैं अब यहां से बात निकल कर आती है कि हम लोग बच्चेदानी की सफाई क्यों करते हैं तो देखिए बच्चेदानी की सफाई करने के बहुत सारे कारण होते हैं जैसे कि मान लीजिए कि किसी पेशेंट की एक अच्छी खासी प्रेगनेंसी थी लेकिन प्रेगनेंसी के दोरान अचानक से तेज ब्लीडिंग शुरू हो जाती है दर जादा होता है और जब वो अपने डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर उनको बताते हैं कि उनका मिस्कैरिज हो गया है और उन्हें बच्चेदानी की सफाई कराने की सला देते हैं इसी परकार अगर कोई पेशन्ट अल्टर सांड कराता है और अल्टर सांड में प्रेग्नेंसी की ग्रोथ प्रोपरली नहीं आती है या फिर बच्चे की हार्ट बेट दिल की धड़कन नहीं आती है या कभी-कभी बच्चे की धड़कन आती है लेकिन वो चली जाती है तो ऐसी कंडिशन में भी आपके डॉक यह नहीं होती है और अगर वो इस pregnancy को क्हतम करना चाहते हैं तो जब वो डॉक्टर केपास जाते हैं तो डॉक्टरं उन्हें abortion कराने की चला देते हैं अब देखिए abortion दो परकार से हो सकते हैं पहला है दवायों के माध्यम से ठाशिक्ट करना जिसे जैख 1971 बोलते हैं तो उसका एक सीमित समय है, उन्चास दिन के अंदर अंदर आप दवाईयां खाकर अपनी प्रेगनेंसी को खतम कर सकते हो, लेकिन अगर यह समय उन्चास दिनों से ज़्यादा का हो जाता है, तो फिर आपको बच्चेदानी की सफाई करवानी पड़ती है, आप बच्चेदानी की सफाई करवा कर 12 सबता तक की प्रेगनेंसी खतम कर सकती हैं, वही जिन लोगों ने दवायां खाकर अपनी प्रेगनेंसी हो खतम किया और by chance अगर उनकी प्रेगनेंसी खतम नहीं होती है, उनका incomplete abortion होता है मतलब कि pregnancy के कुछ products तो निकल जाते हैं शरीर से बाहर लेकिन कुछ products बचेदानी में ही रह जाते हैं तो ऐसी condition में भी आपके डोक्टर बचेदानी की सफाई कराने की सलह देते हैं इसके इलावा molar pregnancy की condition में आपको बचेदानी की सफाई कराने की सलह देते हैं इसके इलावा अगर किसी महिला को बिना किसी कारण वर्ष vaginally bleeding हो रही है जिसका हमें कारण पता नहीं है तो भी डोक्टर आपको बचेदानी की सफाई कराने की सलह देते हैं और अंदा से जो भी चीजे निकलती है उसको हम लोग लबोटरी में भेज देते हैं हिस्टो पैथोलोजिकल एग्जामिनेशन के लिए और जो रिपोर्ट आती है उसके बेसिस पर हमें पता लगता है कि ये जो ब्लीडिंग है इसके होने का कारण क्या है इसके इलावा जब महिलाओं की उमर 45 साल से जादा हो जाती है जिसे एक मेनोपोज एज कहते हैं और इस एज में पीरियर्ट नहीं आते हैं लेकिन कुछ महिलाओं में जो पीरियर्ट हैं वो बंद नहीं होते हैं उनको लगातार ब्लीडिंग रहती है अल्टासौन कराते हैं तो उसमें बच्चिदानी की जो परत है वो समाने से जादा मोटी दिखती है जो की यूजली कैंसर को इंडिकेट करता है तो ऐसी कंडिशन में भी कुछ डोक्र आपको बच्चिदानी की सफाई कराने की चला देते हैं और अंदर से जो भी चीज़े निकलती है उसको हम लोग लैब में भेज़ेती हैं बयोप्सी के लिए और यह जो रिपोर्ट है समाने ता साथ से 10 दिन के अंदर आती है और इस इस रिपोर्ट से हमें पता लगता है कि यह जो परत है इसकी समाने से ज्यादा मोटाई होने का कारण क्या है आपको ब्लीडिंग होने का कारण क्या है क्या यह होर्मनल इशूस के कारण है या अंदर कोई ट्यूमर है पोलिप है फाइब्रोइट है या फिर आपको कैंसर त तो जब हम लोग डिनसी करते हैं तो जो अंदसी चीजे निकल यह उसको हम लोग लैब में भेज देते हैं लबोटरी में और लबोटरी में फिर माइक्रोस्कोप के अंदर इन चीजों को एक्जामिन किया जाता है जिसे हमें पता लगता है कि बारी-बारी मिस्कैरीज होने का कारण क्या है क्या यह infection के कारण है viral infection के कारण bacterial infection के कारण या फिर यह hormonal issues के कारण हो रहा है या फिर आपको गुंड सुत्रों में खराबी के कारण है या genetic disorder के कारण या फिर DNA related issues के कारण आपको बारी-बारी मिस्कैरीज हो रहा है तो इन सभी कारणों के कारण आपकी DNC कितना आता है तो देखिए ये आपकी टोटली कंडिशन पर डिपेंड करता है अब अगर आप अमर्जनसी में बचेदानी की सफाई करा रहे हो तो उसका आपको एक्स्ट्रा चार्ज पे करना पड़ेगा अगर आपकी जो कंडिशन है बहुत ज्यादा खराब है आपको तेज ब्लीडिंग हो रही है खून की कमी है तो आपको खून की बोतल लगाएंगे उसका आपको अलग से खर्चा देना पड़ेगा सामाने ता अगर आप किसी सिंपल सिटी से बिलों करते हैं तो बचेदानी की सफाई का जो टोटल कोस्ट है वो छे हजार के अरांड होता है और बड़ी सीटी में जैसे की मुंबई, चेन्नाई, हैदरावाद, दिल्ली में ये चोबीस हजार तक हो सकता है बाकी लिस्ट आप यहां पर देख सकते हो इसकी दूसरी तरफ अगर आप बचेदानी की सफाई किसी चैरिटेबल होस्पिटल में या फिर छोटे नर्सिंग होम या होस्पिटल में कराते हैं तो बचेदानी की सफाई का जो टोटल कोस्ट है वो दो हजार से पचीसो के अराउंड होता है आगे हम लोग डिसकस करते हैं कि बचेदानी की सफाई कैसे करते हैं तो देखिए बचेदानी की सफाई करने से पहले का एक प्रोसेस होता है जब फ़िर दॉक्टर आपको physically exam in भी करते हैं ताकि देख सकेंगी बच्चेदानी का मुह खुला है की नहीं खुला है जिसे पी-वी examination भोलते हैं अगर बच्च दानी का मुह underwater नहीं होता है तो फिर आपको एक tablet देते हैं खाने के लिए से अंडिकर थैपञाने के लिए जो test हैं ये routine में होते हैं जो की compulsory होते हैं कराने फिर आपको एक consent paper दिया जाता है और इसमें आपको DNC से होने वाले जोकिम के बारे में बताया गया होता है ठीक है और ये सब जब formality आप complete कर देते हो तो फिर आपकी जो बचेदानी की सफाई है उसके लिए आपको लेके जाया जाता है या तो आपको labor room में लेके जाया जाएगा या फिर operation tater में लेके जाया जाएगा अब देखिए जो बचेदानी की सफाई है ये कैसे करते हैं उसके लिए मैंने अलग से video बनाई है वो आप description box में देख लेना अब बात आती है कि बचेदानी की सफाई करने में time कितना लगता है तो minimum 10-15 minute का time लगता है बहुत ही simple procedure होता है और ये 10-15 minute में clear हो जाता है लेकिन अगर आपका case बहुत ज़्यादा खराब है तो इसको करने में लगबग 30 minute का time लग सकता है ठीक है फिर बात आती है कि बचेदानी की सफाई कराने में दर्द कितना होता है तो जैसा मैंने आपको बताया कि पहले डॉक्टर आपको examin करते है बचेदानी का मुँ खुला है कि नहीं खुला है तो अगर आपका बचेदानी का मुँ खुला है तो आपको दर्द नहीं होगा और दूसरी बात इस बात पर भी depend होती है कि आपको भ्योशी किस टाइप की दी है अब usually अगर आप किसी छोटे hospital में जाते हो तो भ्योशी वाले डॉक्टरों को नहीं बुलाया जाता ठीक है आपको local anesthesia देते हैं मतलब क्या करते हैं जो बचेदानी का मुँ होता है उसमें एक सुन का injection लगा देते हैं कई डॉक्टर आपको दर्द का injection भी देते हैं फिर नेन का injection भी देते हैं तो ऐसी condition में आपको नीद आ जाती है दर्द कम होता है लेकिन जब हम लोग ओजार डालते हैं तब थोड़ी बोती दर्द और क्रैंपिंग आपको महसूस हो सकती है लेकिन अगर आपका बच्चेदानी का मुँ खूला नहीं है और अगर हम लोग डारेक्टली उसको खोलते हैं और जारों से तो आपको दर्द होता है और फिर पेन भी होता है ठीक है इसकी दूसरी तरफ अगर आपको शोट जिये देते हैं जर्नल नेस्थीसिया देते हैं तो आप पूरे भी होश हो जाते हो आपकी डियनसी कब हुई मतलब बच्चेदानी की सफाई कब हुई आप कब ओपरेशन ठेटर से या फिर लेबर रूम से भार आगए आपको कोई आइडिया नहीं रहता है अब यह जो जर्नल नेस्थीसिया फीस है इसका ज्यादा चार्ज होता है और जो लोकल नेस्थीसिया का चार्ज है वो नामातर ही होता है ठीक है तो आपको देखना है कि अगर आप जर्नल नेस्थीसिया का चार्ज दे सकती हो तो मच बैटर तो देखिये ये आपकी टोटली कंडीशन पर डिपेंड करता है कि आपको किस टाइप का एनस्थेसिया दिया है अगर आपको लोकल एनस्थेसिया दिया थो आप होश में ही रहोगे और ज्यादा तर मैंने देखा है कि जो पेशेंट है वो डेट से दो घंटे में बिल्कुल फिट एंड फाइन हो जाता है खाने पीने लगता है उठकर बैठ भी जाता है उनको अगर नेंद का इंजेक्शन दिया तो डेट से दो घंटे में रिकावर हो जा दूसी तरफ अगर आपको पूरा भ्योश किया है तो पेशेंट को 6-8 घंटे का टाइम लग जाता है जब होश में आता है पेशेंट फिर हम लोग उसको खाने पिने के लिए देते हैं अगर पेशेंट को डाइजेस्ट हो जाता है तो फिर हम लोग मैडिसीन देके पेशें है इसमें antibiotics और दर्द कम करने वाली दवाईयां और सूजन कम करने वाली दवाईयां है तो ये दवाईयां आप लोगों के लिए बहुत important होती है इसको time to time लेना जरूरी होता है फिर मैंने देखा है कि ज़्यादतर जो females हैं वो आराम नहीं करती है जिसें उनको बाद में bleeding भी लिए भी करना होता ज्यादा time चलना नहीं होता ज्यादा time खड़े नहीं रहना होता अगर आप जिम जाते हो exercise करते ओ योगा करते हो तो यह सब चीजें आपको avoid कर ना है इंटर को clicking avoid करना है ज्यादा आपको मिरच मसाला या फिर गरम चीजें नहीं खानी है और आपको मेंच्वल कप यूज नहीं करना है टैमपून यूज नहीं करना है वजाइना को अंदर से धोना नहीं है ठीक है वरना आपको infection हो सकता है आगे हम लोग discuss करते हैं कि बचेदानी की सफाई होने के बाद आपको किन बातों का ध्यान रखना है तो number one कि आपको bleeding नहीं होनी चाहिए अब जैसा में आपको बताया कि बचेदानी की सफाई में एक बार तो uterus को बचेदानी को हम लोग पूरा खाली कर देते हैं तो आपको bleeding नहीं होती है लेकिन अगर आपका case ज्यादा गंदा था या फिर pregnancy ज्यादा दिनों की थी तो आपको push time के लिए bleeding हो सकती है heavy bleeding हो सकती है heavy bleeding कितनी heavy bleeding अगर आपको एक घंटे में एक पैड यूज हो रहा है या उससे ज्यादा पैड यूज हो रहे हैं तो आपको heavy bleeding है अब यह जो heavy bleeding है यह 8 घंटे से ज्यादा नहीं होनी चाहिए अगर है 8 घंटे से ज्यादा तो आप Auto सोंपने डोक्टर से खंसलिक करें नमबर टू की आपको पेन ज्यादा नहीं होना चाहिए अपकेकना पेन हैवी पैन हैवी क्रैंपिंग नहीं होना चाहिए व्य हैवी क्रैंपिंग से मतलब मेरा यह है कि आपको दर्द हो रहा है और आप दर्द की गोलियां भी खा रहे हो लेकिन आपको still दर्द हो रहा है तो यह abnormal condition है जिसके लिए आपको डोक्टर से मिलना है अगला है कि आपको fever नहीं आना चाहिए आपको 101 degrees Fahrenheit से ज्यादा बुखार नहीं आना चाहिए अगर आ रहा है तो डोक् बचेदानी की सफाई के बाद थोड़ी वोती bleeding या फिर आपको sporting हो सकती है white discharge brown discharge आपको हो सकता है pain आपको हो सकता है लेकिन अगर यह सबी चीजें आपको साथ दिन से ज्यादा persist कर रही है लगातार बनी होई है तो यह abnormal condition है जिसके लिए आपको डोक्टर से concert करना है आगे हम हम लोग discuss करते हैं कि बचेदानी की सफाई के बाद bleeding कितने दिन तक होती है तो बचेदानी की जब हम लोग सफाई करते है तो बचेदानी के मूह को खोलते हैं अब बचेदानी के मूह को वापस से बंद होने में लगबग 2-3 दिन का time लग जाता है तो इस बीच आपको सफाई के बाद अगला पीरियड कब आता है तो बचेदानी की सफाई होने के बाद आपको अगला पीरियड 14 दिन से 35 दिन के बीच में आजाता है अगर 14 दिन से पहले आपको bleeding हो रही है रुकी और दुबारा से bleeding हुई 14 दिन से पहले तो आपको periods नहीं है वो abnormal reading है जिसके लिए आपको doctor से मिलना है और 35 दिनों तक अगर आपको periods नहीं आते हैं तो भी आपको doctor से मिलना है कभी-कभी ऐसा होता है कि जो pregnancy के products हैं वो uterus में रह जाते हैं और जिस वज़ा से आपको periods नहीं आते तो हो सकता है कि आपको दुबारा से बचेदानी की सफाई करानी पड़े या फिर हो सकता है कि आपको कुछ दवायां लेनी पड़े आगे हम लोग discuss करते हैं कि बचेदानी की सफाई के बाद दुबारा से relation कब रख सकते हैं तो देखिए बच्चेदानी की सफाई जब होती है तो हम लोग instrument अंदर डालते हैं ठीक है जिसे infection होने का chance रहता है बच्चेदानी का मूँ भी खुलता है तो इन सभी चीजों को वापस से normal होने में लगभग 3 सपता का समय लग जाता है तो आपको जो physical relation है मतलब की जो शारिक संबंध है वो 21 दिन तक avoid करना चाहिए आगे हम लोग डिसकस करते हैं कि बच्चेदानी की सफाई के बाद pregnancy कितने दिनों के बाद होती है तो देखिए pregnancy के लिए क्या जरूरी होता है कि महिला की अंडे दानी से अंडा release हो मतलब evolution हो तो बच्चेदानी की सफाई के बाद evolution कभी भी हो सकता है इस बीच अगर आप relation रखते हैं तो pregnancy conceive हो सकती है लेकिन pregnancy conceive होने के लिए बच्चेदानी की जो lining है endometrium lining उसको एक परियाप्त मात्रा में मोटा होना भी जरूरी है चुकि हमने बच्चेदानी की सफाई करते समय ये lining हम लोग पूरी छील कर निकाल देते हैं तो वापस इस lining को बनने में लग भग 10 दिन का समय लग जाता है तो ज़्यादा तर मैंने cases में देखा है कि जिन patient की बच्चेदानी की सफाई होती है तो उन्हें वापस इस pregnancy 10 दिनों के बाद हो जाती है आगे हम लोग discuss करते हैं कि बच्चेदानी की सफाई के बाद pregnancy कितने दिनों के बाद plan करनी चाहिए अब देखिए अगर आपने by mistake बच्चेदानी की सफाई करा ली हट बड़ी में सफाई करा ली है लेकिन आप आपको pregnancy चाहिए तो जैसे ही आपको period आता है तो उसके next cycle में आप अपनी pregnancy को plan कर सकते हो वहीं दूसरी तरफ अगर आपकी pregnancy का miscarriage हुआ है तो आपको कम से कम 3 natural period cycle तक wait करना है और 4th period cycle में आप अपनी pregnancy के लिए plan कर सकते हो आगे हम लोग discuss करते हैं कि बच्चेदानी की सफाई के बाद क्या खाना पीना चाहिए तो देखे मैं हर patient को बोलता हूँ कि भई आपका पेट नहीं खोला है abdomen में कोई चीरा नहीं लगाया है ठीक है तो खाने पीने का कोई परहेज नहीं होता है लेकिन बच्चेदानी की जब हम लोग सफाई करते हैं तो अंदर infection रहने के सूजन रहने के chances रहते हैं इसलिए हम लोग patient को बोलती हैं कि आप ज़्यादा मिर्च मसाला fried चीज़े बाहर का खाना ये सब मत खाओ एक normal घर का खाना खाओ पानी ज़्यादा से ज़्यादा पियो ताकि जो आपने दवाईयां खाई हैं उसके side effects जल्दी से आपको subside हो जाएं आगे हम लोग discuss करते हैं कि बच्चेदानी की सफाई कराने के कौन-कौन से side effects, कौन-कौन से जोखिम, कौन-कौन सी complication हो सकती है तो देखिए, जैसा मैंने आपको बताया कि बच्चेदानी की सफाई में हम लोग instrument ozar use करते हैं जिससे आपको infection होने का chance रहता है अब जो बच्चेदानी की सफाई हम लोग करते हैं उसमें हम लोग अंदर देखके बच्चेदानी की सफाई ने करते हैं तो हम लोग अपने experience से कर रहे हैं इसका मतलब यह है कि जो DNC है बच्चेदानी की सफाई है वो एक blind procedure है वो हम लोग अपने experience से कर रहे हैं कि बही कितना ozar अंदर डालना है कितनी हमने अंदर की परत को खरोचना है ठीक है तो कभी कभी अगर जो डोक्टर है वो qualified नहीं है या फिर उनके पास ज़्यादा experience नहीं है तो फिर वो क्या करते हैं अंदर वाली जो परत है उसको ज़्यादा खूरच देते हैं उससे वहाँ पर scar tissues develop हो जाते हैं और बाद में ये जो परत है ये अपस में चिपक जाती है इसे hasherment syndrome कहती है इसके कारण महिलाओं को जो अगला period cycle है उसमें bleeding पहले जैसी नहीं होती है बहुत कम मात्रा में bleeding होती है और ये आगे जाकर infertility का भी कारण बनता है इसके लिए आपको operation कराना पड़ता है इसके इलावा आपको कभी-कभी heavy bleeding हो सकती है pain जादा हो सकता है कभी-कभी ऐसा भी होता है कि अगर doctor को जादा experience नहीं है तो जो ओजार उन्होंने अंदर डाले है वो बच्चेदानी की दिवार को छेद देती है इससे क्या होता है internal bleeding हो सकती है लेकिन रहत वाली बात ये है कि जो बच्चेदानी है वो एक muscular organ है और जो दिवार छेदी गई थी उसको अपने आप बच्चेदानी repair कर लेती है इसके इलावा जो लोग बारी-बारी बच्चेदानी की सफाई कराती है तो इससे उन्हें infection होने का chance रहता है और scar tissues develop होने का Hasherman syndrome होने का risk रहता है जो कि बाद में बांच्पन का current बनता है तो ये बच्चेदानी की सफाई से होने वाले कुछ side effects कुछ जोखिम थे जो कि मिन आपको explain किये हैं और आज की वीडियो बस यहीं पर खतम करते हैं अगर still आपको किसी बात को लेकर doubt हो तो please comment कीजिए अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please वीडियो को like कीजिए, share कीजिएगा क्योंकि बहुत informative ये वीडियो रही है और बहुत मेहनत भी लगी है इस वीडियो को बनाने में तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स वीडियो में एक बहुत इंट्रस्टिंग टोपिक के साथ आप तक के लिए stay healthy, stay fit, thanks for watching this video